गुड मॉर्निंग स्टूडेंट मैं Shree Deep Chandra Choudhary Mahavidhalaya lalitpur से प्रियंका पुरोहित। आज हम अपने आईटीआई की कोपा की क्लास कंटिन्यू करते हैं। लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था what is computer network and type of computer network है ना? तो कंप्यूटर network क्या होता है?
कितना काम कम हो जाता है इंग्लिश तो वही आती है आपसे पूछ वो तो हो जाता है।
जब दो कंप्यूटरों को आपस में साझा किया जाता है, उनकी इंफॉर्मेशन को आपस में शेयर किया जाता है तो वो क्या कहलाता है?
हाँ
कंप्यूटर network. फिर हमने पढ़ा था टाइप ऑफ computer network.
ऐसे सर लोग ऐसा नहीं कहते हैं प्रिंसिपल सर पता नहीं उसको कितना हो जाता है।
हमने थ्री टाइप पढ़े थे, लैन, मैन, वैन।
वो लोग अब अगर डायरेक्ट सर ये काम चार वीडियो नहीं बनाए तो कह देंगे काम ही करने लेकिन प्रिंसिपल सर सर में कमी है।
लैन मतलब क्या है? लोकल एरिया network, है ना। जब किसी network को हम किसी एक पर्टिकुलर बिल्डिंग में चलाते हैं तो उसे क्या बोलते हैं? लोकल एरिया network, है ना। इसकी एक पर्टिकुलर रेंज होती है कि इतने ही रेंज में इसमें जो डेटा शेयरिंग होगी सिर्फ पर्टिकुलर इस रेंज में होगी।
आप बताओ ना कि ऐसे टीचर ने वीडियो नहीं बनाई वो आपसे क्वेश्चन ही तो करेंगे।
इसलिए जो इस प्रकार का network होता है वो पर्टिकुलर एक बिल्डिंग में किया जाता है ना।
वो का जवाब आप दे दोगे तो अगला आपसे कुछ नहीं कहेगा।
फिर सेकंड जो हमने पढ़ा था मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया network. इसमें क्या था? इसमें जो network होता है एक पर्टिकुलर शहर के बीच में होता है ना। जैसे मैंने अपने network से चार या पांच बिल्डिंग का जो डेटा है वो आपस में कनेक्ट कर दिया, तो जिस प्रकार का network होता है वो होता है metropolitan area network. Third, third था वर्ल्ड वाइड एरिया network. इसमें पूरे विश्व का network आपस में कनेक्ट किया जाता है। इसके लिए कम्युनिकेशन चैनल की ज़रूरत पड़ती है, है ना। अब आज हमें पढ़ना है कि network के क्या benefit है, है ना। तो benefit ऑफ नेटवर्किंग, तो फर्स्ट जो network का benefit है वो क्या है?
हाँ।
Resource sharing.
और इसमें ये ये
रिसोर्स शेयरिंग के क्या मतलब है? हम network के किसी भी कंप्यूटर से जुड़े साधन का उपयोग network के अन्य कंप्यूटर पर कर हुए कर सकते हैं।
ये जो फेंका है
जैसे यदि किसी कंप्यूटर के साथ लेज़र प्रिंटर जुड़ा है तो अगर वो दो कंप्यूटर आपस में network से कनेक्ट हैं तो वो दोनों ही कंप्यूटर उस प्रिंटर का क्या करेंगे? यूज़ करेंगे। तो इसको हम क्या बोलेंगे? रिसोर्स शेयरिंग। क्या बोलेंगे? रिसोर्स शेयरिंग। मतलब अगर दो सिस्टम आपस में थ्रू network कनेक्ट है तो उनके जो एक्सटर्नल डिवाइसेस हैं वो भी इससे क्या होंगी?
बाद में
आपस में कनेक्टेड होंगी। सेकंड है हमारा स्पीडी ट्रांसमिशन ऑफ डेटा, है ना।
बाद में भरना मैम बाद में।
अब इसमें क्या होता है स्पीडी ट्रांसमिशन ऑफ डेटा में?
बाद में इसलिए भरना वो फिर वो ये जो वो है ना ये खराब हो जाएगा।
जो कंप्यूटरों की नेटवर्किंग से दो कंप्यूटर के बीच सूचना का आदान प्रदान तीव्र तथा सुरक्षित रूप से होता है। इसमें जो कार्य की गति होती है, मतलब जो डेटा का ट्रांसमिशन होता है उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज होती है और टाइम क्या लगता है? बहुत कम लगता है, है ना। तो ये दो benefit देखे। थर्ड है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी मतलब विश्वसनीयता। मतलब अगर मैं किसी network से मैंने अपने सिस्टम को कनेक्ट करके रखा है, मैंने उसमें कोई चीज़ स्टोर करके रखी है, तो क्या है, नेटवर्किंग से किसी भी फाइल की दो या दो से अधिक प्रतियां अलग-अलग कंप्यूटर में क्या हो जाती हैं? स्टोर हो जाती हैं। यदि किसी कारणवश एक कंप्यूटर की प्रति खराब हो जाती है तो दूसरे कंप्यूटर में डेटा क्या रहता है हमारा? सेव रहता है। हम उसे एज अ बैकअप यूज़ कर सकते हैं ना। तो ये जो हमारा network है वो क्या होता है? काफ़ी रिलायबल होता है ना। तो ये हमने क्या पढ़ा?
कंप्यूटर network के benefit. अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमें इसमें डिस्कस करना है वो क्या है?
सही बात है आपने कितनी ले लोगे तुम भी
कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर network. मतलब जब हम दो कंप्यूटर्स को आपस में थ्रू network कनेक्ट करते हैं तो उसमें हमें किस किस एक्सटर्नल इक्विपमेंट की रिक्वायरमेंट पड़ती है।
पहले तो उसने मैम बुक्स ले आओ मैं पढ़ाई कर लूँगा। मैंने कहा बहुत सही।
सबसे पहले हमें जो पड़ती है वो क्या है?
तुम्हारा ऐसा शौक नहीं है तुम्हारा।
सर्वर। क्या है?
आप हाँ आएगा वो तब तक पढ़ाई करेंगे।
सर्वर। यहाँ network का सबसे प्रमुख केंद्रीय अथवा केंद्रीय कंप्यूटर होता है।
लेकिन काम तो पड़ जाएगा ना धीरे धीरे।
मतलब जो सेंट्रल में कंप्यूटर होता है वो क्या कहलाता है हमारा?
सुंदर रहेगा।
सर्वर। क्या कहलाता है?
वो तो बढ़ जाएगा बना के
सर्वर। network के अन्य सभी कंप्यूटर, जितने भी उस network में कंप्यूटर है वो सब किससे कनेक्ट होते हैं? सर्वर से कनेक्ट होते हैं। जो सर्वर की स्पीड होती है, जो सर्वर की कैपेसिटी होती है, वो सारे अन्य सिस्टम से क्या होती है? ज़्यादा होती है, है ना। तो जो हमारा मेन सर्वर होता है, जो हमारा सेंट्रल कंप्यूटर होता है, उसकी कैपेसिटी, उसकी स्पीड, सब कुछ अन्य सिस्टम से क्या होती है? ज़्यादा होती है। अब जब हम अपने सिस्टम्स को network से कनेक्ट कर रहे हैं तो जो दूसरे कंपोनेंट की हमें ज़रूरत पड़ती है वो क्या है? नोड। क्या है?
अरे आप आवाज़ तुम्हारे भैया
नोड। थ्रू नोड ही हम सारे सिस्टम को आपस में क्या करते हैं? कनेक्ट करते हैं। सर्वर के अतिरिक्त network के अन्य सभी कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? नोड कहा जाता है। ये वे कंप्यूटर होते हैं जिन पर यूज़र कार्य करते हैं और प्रत्येक नोड का एक निश्चित नाम होता है और पहचान होती है।
अब आपकी शादी हो गई।
ठीक है, फिर क्या है? network केबल।
अब कोई कुछ नहीं सोचेगा और जो सोचेगा वो सोचता है।
दो सिस्टम को आपस में कनेक्ट करने के लिए केबल की या वायर की जरूरत पड़ती है।
वो तो फालतू है इसलिए सोच रहा है।
हम बस टोपोलॉजी, स्टार टोपोलॉजी से कनेक्ट कर सकते हैं ना।
बताओ मैम अब भी कोई सोचेगा। अभी तक सब सोचते होंगे शादी कब करेंगे शादी कब करेंगे।
network इंटरफेस कार्ड क्या होता है? यह एक ऐसा सर्किट होता है जो network केबलों को किससे जोड़ता है?
अब शादी कर ली तो भी सोचने लगे अब हस्बैंड क्यों आ रहे
कंप्यूटर से जोड़ता है। इन कार्डों की सहायता से डेटा को तीव्र होता है। ठीक है, मतलब अगर मैंने network इंटरफेस कार्ड यूज़ किया है तो जो हमारे डेटा की स्पीड होगी वो क्या होगी?
ठीक है ना ज़्यादा सामान तो नहीं आ रहा? तेल से बिना तो करना नहीं।
बहुत ज़्यादा होगी, है ना। तो ये हमने कंपोनेंट देखे। नेक्स्ट हमारा क्या है? network युक्तियाँ, मतलब network डिवाइसेस, जो हम कल के वीडियो में डिस्कस करेंगे। मतलब जब हम लैन लैन के थ्रू अपना network कनेक्ट करते हैं, वैन के मैन के थ्रू network कनेक्ट करते हैं, तो हमें कुछ डिवाइसेस की रिक्वायरमेंट होती है। वो मॉडेम भी हो सकता है, रिपीटर भी हो सकता है, स्विच भी होता है, हब भी होता है। तो अकॉर्डिंग टू टोपोलॉजी, है ना। तो मैं आपको आगे के वीडियोस में टोपोलॉजी के बारे में बताऊंगी कि टोपोलॉजी क्या होता है। अकॉर्डिंग टू टोपोलॉजी हम network डिवाइसेस क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। मैं अपने सिस्टम को बस टोपोलॉजी में कनेक्ट कर रही हूँ, ट्री टोपोलॉजी में कनेक्ट कर रही हूँ, स्टार टोपोलॉजी में कनेक्ट कर रही हूँ या हब टोपोलॉजी में कनेक्ट कर रही हूँ। टोपोलॉजी के अकॉर्डिंग मैं डिवाइसेस का यूज़ करती हूँ। तो जैसे अगर मैं नॉर्मल कनेक्शन लेती हूँ जो घरों में किया जाता है, ऑफिसेज में, तो हम किसका यूज़ करते हैं? मॉडेम का यूज़ करते हैं ना। तो ऐसे रिपीटर होता है, हब होता है, स्विच होता है। तो ये सब हम कल के वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके स्टूडेंट, आज की क्लास हम यहीं ऑफ करते हैं। Good day.